हेलो एवरीवन, बच्चों आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे कक्षा पाँच के paryavaran adhyayan की किताब AasPass का पाठ दो। तो बच्चों पाठ दो है एक सपेरे की कहानी, मैं हूँ आर्यनाथ। तो बच्चों ये पाठ आपने पढ़ा ही होगा। आज की वीडियो में हम इस पाठ के question answer करेंगे। तो बच्चों वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो बच्चों आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन है, क्या तुमने कभी किसी को बीन बजाते देखा है? अगर देखा है तो कहाँ? तो आंसर है, हमने सांप का खेल दिखाने वालों को बीन बजाते देखा है। तो बच्चे जो बीन बजाते हैं उन्हें सपेरे कहते हैं और कालबेलिया कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, क्या तुम्हें सांप से डर लगा? क्यों? तो बच्चों हाँ, सांप जहरीले होते हैं और इनके काटने से मनुष्य की मृत्यु हो जाती है। अगला क्वेश्चन है, तुम्हें क्या लगता है सभी सांप जहरीले होते हैं? तो बच्चों इसका आंसर है नहीं, सभी सांप जहरीले नहीं होते हैं। जैसे पानी में रहने वाले सांप ये जहरीले नहीं होते। अगला क्वेश्चन है, सांप के बाहरी कान नहीं होते, क्या वह बीन की धुन सुन पाता होगा या बीन के हिलने से ही वह नाचता होगा? तो इसका आंसर है बच्चों, सांप बीन की धुन नहीं सुन पाता होगा। सांप घूम घूम कर बीन को डसने की कोशिश करता है और हमें लगता है कि सांप नाच रहा है। अगला क्वेश्चन है, सपेरों के अलावा और कौन-कौन लोग अपनी रोजी रोटी के लिए जानवरों पर निर्भर होते हैं? तो बच्चों इसका आंसर है, सपेरों के अलावा दूध वाला, किसान, तांगे वाला, कसाई, जूते बनाने वाला, धोबी आदि रोजी रोटी के लिए जानवरों पर निर्भर होते हैं। अगला क्वेश्चन है बच्चों, सरकार ने कानून बना दिया है कि न तो कोई जंगली जानवरों को पकड़ सकता है और न ही उन्हें अपने पास रख सकता है। तुम्हें क्या लगता है, क्या यह कानून सही है या नहीं? अपने उत्तर के पीछे कारण बताओ और लिखो। तो बच्चों इसका आंसर है, यह कानून सही है, इससे जंगली जानवरों का जीवन सुरक्षित रहेगा और ये स्वतंत्र रूप से जंगलों में रह सकेंगे। कुछ जानवरों की प्रजातियां भी समाप्त होने से बच जाएंगी। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें। Thank you.